असतो मा सत गमया, तमसो मा जोगे गमया, नित्यो मा हम्रतम गमया हलो बच्चों, आप सभी को हिंदी क्लास के लिए स्वागत है आज हम दस्वी कक्षा में, दस्वी कक्षा के चात्रों को बड़े बुजर्गों के महत्व के बारे में बताती हूं चलो बच्चो बड़े बुजर्गों के महत्व के बारे में हम जानेंगे एक पिता ने अपने पुत्री की अच्छी तरहा परवरीश की ओक तंडरी तन कोड़की ने बागा चदिविंची मन्ची प्रयोजकुणनी छेसाडू उसे अच्छी तरहसे पड़ाया लिखाया अतनीने बागा चदिविंच्थू राइंचाडू वहा पुत्रू एक सफल इंसान बना पिता अब बूडा हो चालाता आ कोड़कू उकमंची सक्सेस्मेन गा तैयारै याडू तण्री मुसलिवाडगा अवत्तु नाडू अंटे रुद्ध्याप्यमलों की अडगू पिड़ंतो вперगी उन्नाडू एक दीन पिताकू पुत्र अच्छे मिलने की इच्चाहुई आवर वें पुत्रuben्य मिलने उसके दफ्तरमे गया उकरोजु तन्रिकी कोडुकुनी कलिस्कोवालाने कोरिका मनसुलों कलिगिंदी वेंटेने आ तन्री कोडुकुनी कलिस्कोवालाने कोरिका मनसुलों कलिगिंदी वेंटेने आ तन्री कोडुकुनी कलिस्कोवालान कोसमु आफिस की बैलु देराडू वहां उसने देखा की उसका पुत्रु एक शान्दार दफ्तर का अधिकारी बना हुआ है अतडु अकड एम चूसाड अंटे अकड उक मन्ची शान्दार अंट मन्ची गुप्प कमपीनी लो पनिचेस्तुना गुप्प अधिकारी गा चूसाडु ये सब देखकर पिता का सेना गर्वु से पुल गया तन कुडुको मन्ची पोजिशन लो उन्डड़न चूसी तन्डर यक का तला अंट गर्वम तो पुँगी पोयाडु वे चुपके से उसके कम्रे में पीचे से जाकर उसके कंदे पर हात रखकर कडा हो गया और प्यार से अपने पुत्रु से पूचा अतडु दाक्कोनी तनकुडुकु गदियोक्का वेनकबागम नुण्डी वेल्ली तनकुडुकु बुजम्पैना चेति वेसी निलबड़्डाडु तरवात प्रेमतु तनकुडुकु नुई विदंगा अडवुत्तु उन्नाडु इस दुन्या में सफसे शेक्तिशाली इंसान काउन है इप्रपंचमलों अंदरिकन्ना बलवन्तुडएना मनिशी एवरु अनि प्रश्निस्तु उन्नाडु पुत्रुने पिताको बड़े प्यार्चे हस्तेवे कहां मेरे अलावा काउन हो सकता है खोडुकु तन्रितो चाला प्रेमगा नवुतु इविदंगा अंट्रिनाडु नाकन्ना गुप्पा शेक्तिशाली वन्तुड एवरु उन्टारु अनि उसे विश्वास्थाकी उसका बेटा गर्व से कहेगा पिताजी इस दुन्या के सबसे शिक्तिशाली इन्सान आप हे जिन्होने मुझे इतना योग्यु बनाया अतनिकी तन्रिकी एमनी नम्मकमुणे नंटे तनकोडुकु गर्वंगा अंटाडु नाना इप्रपंचमलो अंदरे कंटे गुप्प शिक्तिशाली मन्षी मीरे इन्दु कंटे नाको इन्त गुप्प योगीड़ुग तैयरी चेशारु कावट्टी उनकी आँके चल्चला आई अतनिकनललो नीरु जलजला पारुतु उच्चिसाई वे कम्रे के दरवाजा को खोल कर बाहर निकलने लगे अतनु गदियोक का तलपुला नितीस्तु बैटक को विल्तु उन्नाडु उन्होने एक बार पीचे मुड कर पुना हुँ बेटे से पूचा एक बार फिर बतावो इस दुन्या का सबसे शिक्तिशाली इंसान कौन है अतनु ओकसारी वेनकक कुतिरी मरला कोडुकुन प्रश्निस्तु उन्नाडु पुत्रुने इस बार कहां पिताजी आप हे इस दुन्या के सबसे शिक्तिशाली इंसान कोडुकु एमनी समाधान मिस्तुन नाड़ांटेल नाना मीरे इप्रपंचम लो अंदरी कंटे गुप्प बलवन्तुड ऐना मनिशी मीरे पिता सुनकर आच्चर्य चक्कित हो गये तन्री कोडुकु एक को समाधानम विनी आच्चर्य चक्कितुलु आई पोयारू उन्होने कहा अभितो तुम अपने आपको इस दुन्या का सबसे शेक्तिशाली इंसान बता रहेतु आप तुम मुझे बता रहे हो तन्री कोडुकु एक समाधानम विन्न तरवत इविदंगा अंटुन नाड़ू इप्पडे कद नीवू इप्रपंचम्लों अंदरिकना बलवंत तुडव caucusना मनिशिनी अन्नावू मरी इप्पडू नेने अंदरिकना बलवंत तुडवавайना मनिशिनी अन्टुन नावू इनदुक नी अनी प्रश्नीस्तु उन्नाडू पुत्रने हस्ते हुए उन्हें अपने सामने बिठाते हुए कहां उस समय आपका हात कंदे परता जिस पुत्र के कंदे पर यां सिर्पर पिता का हात हो वे पुत्र तो दुन्या का सबसे शेक्तिशाली इंसान ही होगा ना कोड़ुकु नववुतु तनमुनतु कूर्चो वेडितु इी विधांगा अन्टू उन्नारु आ समयं में योक्कचेतु ना बुजँपैना उन्ना दी एकोड़कु योक्क चेतु बुजाम पैना लेदा तला पैना चेतु उन्टुंदो आकोड़कु प्रपंचमलो अंदरिकन्ना गुपप शिक्तिशाली मन्षि आउताडू पिताकी आंकबर आए उन्होने अपने पुत्रुको कस करके अपने गला लगालिया तनरिकी तनकोड़कु योक्का माटली विनगाने कनल निंडा नीर्वच्चे साए वेंट़यने तनकोड़कोने तना गुंड़को हद्थ्थु कोने कौईा ङली लेंचु कुन्नाडू